Hello Friends, Welcome Back to Technical ब्रगूव तो दोस्तो सेमसंग लाँच कनने वाला है सेमसंग ग्लेक्सी A31 इसमार्पोन को और इसके साथ दो इसमार्पोन भी लाँच होंगे जो कि होंगे सेमसंग ग्लेक्सी A11 और ग्लेक्सी A41 और दोस्तों इसकी कापी सारी leaks और rumors भी भार आचके हैं जिससे कि दोस्तों ये confirm हो जाता है कि Samsung Galaxy A31 में आपको triple year camera setup देखनी को मिलेगा और इसके साथ ही आपको Xenos 9610 का chipset and 5000 mh की battery भी मिल जाएगी तो चली दोस्तों बात कर लेते हैं Samsung Galaxy A31 smartphone की specification के बारे में detail में कि इसमां आपको क्या कुछ देखनी को मिल सकता है और क्या होगी इसकी Indian price और कब तक या आपको इंडिया में भी देखनी को मिलेगा तो चली दोस्तों वीडियो श्टार्ट करते हैं तो श्टार्ट करते हैं सकी डियान से तो इसमां आपको glass back देखनी को मिलेगा जो की glossy gradient पिंसिंग के साथ आएगा और इसी के साथ आपको triple year camera setup with LED प्लेस भी मिल जाएगी और दोस्तों इसमां आपको rear mounted fingerprint sensor देखनी को मिलेगा इसमां आपको in display fingerprint sensor देखनी को नहीं मिलने वाला और back sound में आपको goila glass 6 का protection देखनी को मिलेगा अब बात करते हैं सकी display के बारे में तो इसमां आपको 6.39 इंचिस की full HD plus super amulet display देखनी को मिलेगा जिसका full regulation होगा जो की एक water drop panel होगा और इसकी skin को protect करने के लिए goila glass 5 का protection भी मिलेगा और बात करते हैं सके camera आज के बारे में तो back sound में आपको triple camera setup देखनी को मिलेगा जहां पर 16 megapixel primary sensor होगा 8 megapixel ultra wide angle lens होगा 5 megapixel depth sensing sensor होगा और इसमां आपको 4K video recording के साथ slow motion जैसे feature भी मिल जाते हैं जो की इसके camera की performance में आपको और भी ज़दा improve देखनी को मिलेगा और फ्रेंट सेड में आपको selfie के लिए 16 megapixel का selfie camera देखनी को मिलेगा जो की water drop के अंदर होगा और बात करते हैं सके performance के बारे में तो इसमां आपको Samsung के खुद का Xenos 9670 का chipset देखनी को मिल सकता है और इसमां आपको N.10 का support भी मिलेगा जो की base दोगा Samsung की 1 UI पर और ये India के अंदर दो RAM variant के साथ launch होगा 3G plus 32 GB and 4G plus 64 GB and वहीं पर बात करेते हैं सकी battery के बारे में तो इसमां आपको 5000 mAh की battery मिल सकती है जिसके साथ आपको fight charging का support भी मिलेगा जो की 15 watt के super part charger को भी support करता है और इसमां आपको type C4 3.5 mm audio jack and face unlock जैसे feature भी मिलेंगे तो चली दोस्तो अब बात कर लेते इसकी price और launch rate के बारे में तो दोस्तो इसकी base brand की price इंडिया के अंदर 15,000 रुपए से नीचे होने वाली है और दोस्तो ये इंडिया के अंदर 2020 के पर्ष्ट quarter में launch हो सकता है तो दोस्तो ये थी Samsung Galaxy A31 की कुछ specs I hope दोस्तों कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी अगर वी झाली हे झाल ब होगी और.